मदूबनी के बहु चर्चित हत्याकांड के ग्यारवे दिन जेल में बंद पेडित परिवार के सदस्य संजे सिंग को जमानत पर रिहा कर दिया गया संजे सिंग पुलिस के खास सुरक्षा के बीच महमतपुर गाउं इस्थित अपने पैत्रिक आवास पहुँचे जहां उन्हें देखकर परिजन भी रोने बिलखने लगे इस दोरान मौके पर औरंगाबाद के सांसद सुशील कुमार सिंग और MLC सुमन महासेट भी मौजूद रहे वहीं उन्होंने संजे सिंग से पूर्व के विवाद की पूरी जानकारी ली और नियाय दिलाने का आश्वासन दिया कोरोना संक्रमन के कारण राज्य भर में सभी स्कूल कॉलेज और कोचिंग संस्थान 11 प्रलतक के लिए बंद करा दिये गए हैं सरकार के इस निर्णय के बाद अब राज्य के अलग अलग जिलों में इसका विरोध होने लगा है आज राजधानी पटना के डाग बंगला चौराहे पर स्कूल संचालकों ने स्कूल खोलने की मांग करते हुए विरोध प्रदर्शन किया साथी कहा कि अगर हमारी बात नहीं मानी जाती तो हम लोग जबरन स्कूल खोलेंगे और कोरोना वाइरस के बढ़ते संक्रमन को देखते वे बिहार में सभी सिक्षन संस्थानों को 11 अपरल तक के लिए बंद कर दिया गया है जिसके विरोध में शेकपुरा में भी प्राइविट स्कूल और चिल्डरन वेलफेर असोसियेशन ने सड़क पर उतर कर सरकार के प्रती विरोध प्रदर्शन किया वह उन्होंने कोचिंग संस्थान को पुराहा रूप से सुचारू करने की मांग किया वह उन्होंने कहा कि प्राइविट कोचिंग संस्थान चलाने वाले लोगों का हाल काफी देयनिय हो गया है सरकार का इस और कोई ध्यान नहीं है हमें सिर्फ सरकार यह इजाज़त दे कि बच्चों को पढ़ाया जाए और स्कूल खोलने के वनमती मिले अन्यथा हम लोग आर्थिक रूप से बिलकुल बिबस है और इसके बाद हम लोग आगे भी प्लान बनाएंगे या तो धरना करें या फिर हम लोग